Hello guys, welcome to Yadnya Investment Academy. My name is Kamal Mukesh Belani. Union government ने जो बजट अनाउंस किया है उसका इम्पैक्ट डिफरेंट सेक्टर्स पे क्या रहा उसे आज हम डिस्कस करेंगे। अगर Chemical sector की बात की जाए तो यूनियन गवर्नमेंट ने एसिड ग्रेड फ्लोरस्पार जो है उस पर जो इम्पोर्ट ड्यूटी लगती है वो यानी कस्टम ड्यूटी जो इंपोर्ट करने पर लगती है उसे 5% से 2.5% पे ला ली है। एसिड ग्रेड फ्लोरस्पार जो है ये फ्लोरोकेमिकल इंडस्ट्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल है। And to add to that India is the second largest importer of acid acid grade fluorspar. India imports most of its fluorspar from China, Thailand and South Africa. India से ज़्यादा, थोड़ा सा ही ज़्यादा इंपोर्ट करती है यूएसए। यूएसए के बाद इंडिया थर्ड है इंडोनेशिया। तो इससे जो फ्लोरोकेमिकल कंपनीज है उनकी रॉ मटेरियल कॉस्ट थोड़ी सी कम हो जाएगी, जिससे उन्हें बेनिफिट हो सकता है अपने मार्जिन्स को बेटर करने में। अगर agro chemical sector की बात की जाए तो गवर्नमेंट ने जो एग्री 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 एक्सेलरेटर फंड बनाया है स्टार्टअप्स के लिए, तो फिर स्टार्टअप्स के पास एक फंड्स आ जाएगा जिससे वो लॉजिस्टिक्स एंड सप्लाई चेन को बेटर करने के लिए नए नए स्टार्टअप्स लॉन्च करके बिजनेसेस को बेटर कर सकते हैं। Agro chemical sector ऑलरेडी सिक्लिसिटी से काफ़ी ज़्यादा अपने आप को इफेक्ट कर जाता है, इसीलिए उन्हें कम से कम इफेक्ट हो, इसी उनका सप्लाई चेन से उन्हें मिनिमल लॉस हो, उससे वहाँ स्टार्टअप्स आने से logistics and warehousing facility provides करने से उन्हें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। अगर Pharma sector की बात की जाए तो एज सच बहुत ज़्यादा कुछ Pharma sector के बारे में यूनियन बजट में नहीं रहा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक रहा कि गवर्नमेंट सेंटर ऑफ एक्सेलेंस के थ्रू आर एन डी में काफ़ी ज़्यादा Investment करेगी। Chemical एंड Pharma sector के लिए आर एन डी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। रीज़न बीइंग, जितनी ज़्यादा आर एन डी में Investment होगी उतना ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट्स बनेंगे, और जितना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट बनेंगे उतना ही उसे कॉपी करने में यानी उसका जेनेरिक वर्जन बनाने में टाइम लगेगा। तो जो कंपनी जितना ज़्यादा आर एन डी में इन्वेस्ट करेगी उसे उतना टाइम तक हायर मार्जिन्स मिलेंगे उन प्रोडक्ट्स पर जिन्हें कॉपी किया जा रहा है। तो जब तक कॉपी क्रिएट होगी तब तक कंपनी अच्छी खासी मार्जिन जनरेट कर सकती है उन प्रोडक्ट्स पर। इसलिए गवर्नमेंट ने कहा है कि गवर्नमेंट मल्टी डिसिप्लिनरी कोर्सेज चालू करेगी, काफ़ी ज़्यादा जॉब जनरेट करेगी, जैसे कि गवर्नमेंट आर एन डी में इन्वेस्ट करके Pharma एंड Chemical sector को बेनिफिट करवा सके आर एन डी में Investment करके। यूएस की Pharma इंडस्ट्री ने पहले ही इंडिकेट किया था कि it is the right time for India to invest in R and D, specially in pharma sector, and Indian government ने बजट में वैसा ही किया। अगर defence sector के बारे में बात की जाए तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि 6 लाख करोड़ का एलोकेशन defence sector को किया जाएगा, जो टोटल 8% है बजट का। इसमें से one point six two lakh crore capital outlay है, यानी जो कैपिटल एक्सपेंडिचर में इन्वेस्ट किया जाएगा। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर यानी जो मशीन्स को एक्वायर करने के लिए, बड़े-बड़े मशीन के जो पार्ट्स इंपोर्ट होते हैं, जो यहाँ जनरेट होते हैं, उनकी फैसिलिटीज़ बिल्ड करने के लिए यूटिलाइज किया जाएगा। ये जो कैपिटल आउटले है ये जितना ज़्यादा रहेगा उतना ज़्यादा अच्छा रहता है defence sector के लिए। तो ये लास्ट ईयर 1.44 लाख करोड़ था, इस बार 1.62 लाख करोड़ हो गया, यानी अराउंड 12% की ग्रोथ गवर्नमेंट ने कैपिटल आउटले में की है। बट एक प्रॉब्लमेटिक इशू ये रहा है कि इंडिया का जो डिफेंस स्पेंडिंग है in with respect to total government expenditure वो कम हो रहा है। पहले जो टू थाउजेंड ट्वेल्व थर्टीन में 2.3 परसेंट था, तो अभी 22 23 में टू टू परसेंट हो गया। यानी कि भले एब्सोल्यूट टर्म्स में नंबर बढ़ रहा है बट परसेंटेज टर्म्स में ये एक डिक्लाइन है। जैसे कि गवर्नमेंट का प्लान है कि डिफेंस डिफेंस का जो प्रोडक्शन है वो 25 बिलियन डॉलर्स तक पहुंचाना है, जो अभी 10.8 बिलियन डॉलर्स है। उसके लिए काफ़ी ज़्यादा कैपिटल आउटले तो लगेगा ही, बट उसके साथ ही साथ इनका जो जेस्टेशन पीरियड है उसे कम कैसे किया जाए, क्योंकि 18 परसेंट कैगर जनरेट करना ओवर कंसिस्टेंटली फोर ईयर्स, उसके लिए काफ़ी कम जेस्टेशन पीरियड होना चाहिए ताकि जल्द से जल्द टॉप लाइन में कंपनीज के रेवेन्यूज़ को कंट्रीब्यूट करे ये डिफेंस प्रोडक्शन और उतना ही उनकी बॉटम लाइन में भी अफेक्ट करे। Well that's it, thank you for watching this video. अगर आपको लग रहा है हम अच्छा काम करें, do subscribe to Yadnya Investment Academy, share with your friends and do drop a comment कि आप आगे हमसे क्या एनालिसिस एक्सपेक्ट कर रहे हैं। Thank you.